Hello everyone, welcome back to Rev Explorers. I am Abhinav Bhatnagar और आज हम आपके लिए लेके आए एक और DIY dual tone horn कैसे इंस्टॉल करें अपनी बाइक पे। आजकल की नई बाइकों में सिंगल टोन हॉर्न आते हैं और मुझ जैसे लोगों को वो पसंद नहीं आते। तो आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि कैसे अपनी बाइक में आप वो सिंगल टोन हॉर्न हटा के ड्यूल टोन लगा सकते हैं बिना अपनी वायरिंग कट कर, और हम इस नई ड्यूक 390 में वो करने वाले हैं।
तो एक बार ओरिजिनल हॉर्न की आवाज़ सुन लेते हैं। ये जो आवाज़ है ना काफ़ी राइट साइड से आती है क्योंकि हॉर्न राइट साइड पे माउंटेड है। तो ये देखिए ये हॉर्न माउंटेड है, इसे हम इस नट को खोल के निकाल देंगे और इसकी जो ओरिजिनल लाइनिंग है उसे यूज़ करेंगे dual tone horn को पावर करने के लिए। और dual tone horn को मैं रेडिएटर के नीचे वाले नट पे लगाऊंगा, तो एक लगेगा राइट साइड पे और दूसरा लगेगा लेफ्ट साइड पे। और हम इसके लिए यूज़ करने वाले हैं Uno Minda का D70 horn, जो कि dual tone horn है जो पल्सर्स में आता है। ये हॉर्न आपको कॉस्ट करेगा 375 रुपीज़, मतलब 350 टू 390 के बीच में आपको ईजिली मिल जाएगा। तो इस बॉक्स के अंदर आपको मिलते हैं दो हॉर्न और एक वायरिंग, ताकि आपको अपनी वायरिंग ना काटनी पड़े। दोनों हॉर्न को बस आपको डिसाइडेड लोकेशन में माउंट करना है और वायरिंग लगानी है। अगर आप इन दोनों हॉर्न को साथ में लगाने वाले हैं तो वायरिंग को कट करने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट वायरिंग लग जाएगी और आप इनपुट दे सकते हैं। लेकिन अगर आपको दूर लगाने हैं तो आपको वायरिंग काटना पड़ेगा। तो ये जो मेल पोर्ट है ये इनपुट के लिए यूज़ होएगा और मेन हार्नेस में लगेगा, और बाकी दोनों फीमेल पोर्ट्स डायरेक्ट दोनों हॉर्न में लगेंगे। तो मैंने अपनी वायरिंग हार्नेस को अब ऑल्टर कर दिया है, लंबा कर दिया है रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। दोनों फीमेल पोर्ट हॉर्न के लिए यूज़ होंगे और मेल पोर्ट जो है वो इनपुट के लिए यूज़ होएगा। तो चलिए अब SK auto care चलते हैं और इंस्टॉलेशन करते हैं dual tone horn का। तो सबसे पहले तो ये बोल्ट लूज करके पुराना हॉर्न निकालेंगे। एक और इम्पॉर्टेंट बात जो ध्यान रखने वाली है वो ये है कि अगर आपकी वायरिंग इंजन या फिर रेडिएटर के पास से जा रही है तो उसे इंसुलेशन में ज़रूर डालें, ताकि कोई भी वायर मेल्टिंग की वजह से शॉर्ट सर्किटिंग या आग का खतरा ना रहे। तो सबसे पहले हम दोनों हॉर्न को इंस्टॉल करेंगे जहाँ भी हमने डिसाइड करा उन्हें माउंट करने के लिए। उसके बाद फिर वायरिंग करना शुरू करेंगे। और आपकी बाइक के लिए वायरिंग अलग हो सकती है, बट जहाँ से भी आप वायर राउट कर रहे हो, जैसे भी कर रहे हो, क्लीनली वायर लगाएं। वायरिंग राउट करने के बाद दोनों हॉर्न्स को सिक्योरली कनेक्ट करें। उसके बाद फिर फाइनली मेन लाइन से आप अपनी वायरिंग को कनेक्ट करें और ये अश्योर कर लीजिएगा कि वायरिंग अच्छे से क्लिप हो गई है और कोई भी लूज कनेक्शन नहीं है। और जैसे कि आप देख सकते हैं dual tone horn लग गया है, वायरिंग अच्छे से राउट हो गई है रेडिएटर के आसपास से। अब चलिए हॉर्न बजा के देखते हैं।
बस इतना ही आसान है अपनी बाइक में dual tone horn लगाना। I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। Do it a thumbs up, share it with your family and friends, और अगर आप नए हैं चैनल पर तो Subscribe करना ना भूलें। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Bye bye.